झाड़ फूंक के कुछ लोग बहुत खिलाफ हैं, लेकिन झाड़ फूंक भी वैज्ञानिकता से परे नहीं है। झाड़ फूंक भी बहुत इफ़ेक्टिव होता है और उतारा इसी का प्रतिरूप है। उतारा कैसे किया जाता है, उतारा किस प्रकार से करना लाभप्रद रहता है और उतारा किस दिन करें और क्या चीज़ खिलाएँ किसी को भी, किस चीज़ से उतारा करें, ये आज के वीडियो में बताने वाली हूँ। ये आपको बहुत ज्ञान देगी वीडियो, तो इसको मिस मत करना, पूरा देखना वीडियो। और मेरे चैनल डॉक्टर Uma Shree को सब्सक्राइब करना, बेल बटन दबाना और ऑल पर क्लिक करना, जिससे इसी तरह की बेहतरीन जानकारी आपको मिल सके और लाभ की प्राप्ति आपको हो सके। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। उतारा बेसिकली एक प्रक्रिया है जिसको सिर से लेके पैर तक उतारा जाता है, कई बार क्लॉकवाइज और कई बार एंटी क्लॉकवाइज, और ये बहुत इफ़ेक्टिव होता है, स्पेशली जब किसी भी सदस्य का व्यवहार अनुरूप नहीं हो, प्रतिकूल हो और उसको भी खुद को भी अच्छा नहीं लग रहा हो, तो उतारा बहुत काम होता है और उतारा कई तरह से किया जाता है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं उतारा कैसे करना है, क्योंकि उतारा जो है सिर से लेके पैर तक सात बार भी उतारा जा सकता है, ग्यारह बार भी उतारा जा सकता है, विकट परिस्थिति में इक्कीस बार भी उतारा किया जाता है। ऐसा माना जाता है जिस वस्तु से उतारा किया जाता है वो चीज़ उस वस्तु में ग्रहण प्रवेश कर जाती है और उसको घर से दूर रखने पर हमारे जीवन से भी वो समस्या दूर हो जाती है, वो किसी भी रूप में हो फिर हमारे जीवन में वापस नहीं आती है। तो आप उस समस्या, किसी भी समस्या से निजात पाने के लिए कुल मिला के नकारात्मक एनर्जी को रिमूव किया जाता है इस प्रक्रिया के द्वारा, और किसी किसी चीज़ में इसको डाला जाता है विशेष प्रयोजन के लिए, और अलग-अलग दिन के हिसाब से अलग-अलग चीज़ें प्रयुक्त की जाती हैं। विशेष ध्यान रखने की बात यह होती है कि जिस चीज़ से आप उतारा कर रहे हैं उस वस्तु को घर से बाहर बहुत दूर फेंकनी चाहिए, घर के समीप नहीं फेंकनी चाहिए। कई बार ऐसा होता है कि गेट के बाहर आप लोग फेंक देते हैं, चौराहे पर आप लोग डाल देते हैं, पर ऐसा नहीं होना चाहिए। बहुत दूर जाके और बिना बोले ही आपको आना चाहिए, बिना बोले ही घर में प्रवेश करना चाहिए। कोई टोके तो उत्तर नहीं देना चाहिए, क्योंकि ऐसी चीज़ें टोकने से आप आपका प्रयोजन पता चल जाता है और वो चीज़ वापस आप पर वापस भी आ जाती है। तो कोशिश करें कि बोल तो देवें, उस वक्त ना बोलें और बाद में सारा प्रोसीजर बता सकते हैं कि क्या क्यों किया, क्या किया, लेकिन घर के लोगों तक ही सीमित रहनी चाहिए ये प्रक्रिया। बाहर वालों को भनक नहीं लगनी चाहिए कि आपने किस चीज़ का उतारा किया है और क्यों किया है। अगर आपके जीवन में भी आपकी तिजोरी को नज़र लगी है, आपकी पॉकेट को नज़र लगी है या आपके धन रखने के स्थान नज़रा गया है, तो विशेष प्रयोजन के लिए उतारा कर सकते हैं और उतारा इफ़ेक्टिव भी होता है।
मैं जो उतारा आपको बता रही हूँ, ये आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन दिन के हिसाब से करेंगे तो ज़्यादा फ़ायदे में रहेंगे। और ये 2021 31 दिसंबर को आप कर लीजिए तो आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। आप अपने घर की भी नज़र उतार सकते हैं, अपने प्रतिष्ठान की नज़र उतार सकते हैं, जिस चीज़ पर जिस व्यक्ति व्यक्ति पर नज़र लगी है उसकी नज़र भी आप उतार सकते हैं, आपको बहुत फ़ायदा मिलने लगेगा। आइए अब आपको मैं बताती हूँ किस चीज़ से किस दिन उतारा करें जो आपका उतारा सफल हो जाए और आपको लाभ मिल सके। तो रविवार से प्रारंभ करते हैं। संडे को आप बर्फ़ी से उतारा करें और उस बर्फ़ी को आप गाय को खिला देते हैं तो आपका उतारा मतलब अच्छा समझा जाता है। लेकिन ये उतारा जो गाय को खिलाएँगे वो गाय आपके समीप नहीं होनी चाहिए, मतलब आपके आसपास वाली गाय नहीं होनी चाहिए, बहुत दूर गौशाला की गाय होनी चाहिए, उसको खिलाएँगे तभी असर करेगा। रविवार के दिन आप साबुत बर्फ़ी ले सकते हैं, बर्फ़ी का पैकेट ले सकते हैं और सन मतलब मंडे को आपको बर्फ़ी का एक टुकड़ा ही लेना है और उससे उतारा करेंगे तो बहुत इफ़ेक्टिव रिज़ल्ट आपको मिलेगा और उस उसको भी आपको गाय को खिलाना है। ये गाय भी गौशाला में ही मतलब आपके घर से बहुत दूर होनी चाहिए। ट्यूसडे को जो उतारा किया जाता है वो मोतीचूर के लड्डू से करना चाहिए और उस वो उस उतारे को आपको कुत्ते को खिलाना चाहिए। ये कुत्ता भी दूर का होना चाहिए, आपके नज़दीक का कोई फैमिली डॉग, कोई पालतू कुत्ता नहीं होना चाहिए। सड़क का यानी स्ट्रीट डॉग को ही खिलाएं, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा, रिलीफ मिलेगा। बुधवार को इमरती से उतारा करें और इस उतारे को आप किसी कुत्ते को खिला दें। कुत्ता किसी भी रंग का हो सकता है और चितकबरा कुत्ता भी हो सकता है, किसी भी ब्रीड का मतलब किसी भी किस्म का कुत्ता हो, लेकिन स्ट्रीट डॉग को ही खिलाना है और आपको मतलब उसको खिलाना है, लेकिन आपको दूर वाले कुत्ते को खिलाना है, मतलब दूर होना चाहिए कुत्ता, आपकी कॉलोनी का कुत्ता नहीं होना चाहिए। थर्सडे का जो उतारा होता है वो बेसिकली पांच तरह की मिठाइयों को किसी पत्तल में रखकर किया जाता है। आप दोने का प्रयोग भी कर सकते हैं या डिस्पोजेबल किसी भी चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं, इससे आपको फ़ायदा होगा। और इसका करने की प्रक्रिया ये है कि किसी भी घने वृक्ष के समीप इसको रख के आना है और पीछे मुड़कर नहीं देखना है, किसी से वार्तालाप भी नहीं करना है और घर में आके स्नान आपको करना है और कपड़े चेंज कर लेने हैं। फ्राइडे का जो उतारा होता है उसमें भी मोतीचूर के लड्डू से उतारा किया जाता है और उससे उतारा करने के बाद आपको उसको डॉग को यानी स्ट्रीट डॉग को खिलाना है, वो डॉग आपके कॉलोनी का नहीं होना चाहिए। सैटरडे का जो उतारा होता है वो भी काले कुत्ते को खिलाना चाहिए, स्ट्रीट डॉग होना चाहिए और काले कुत्ते को मतलब स्पेशली ब्लैक डॉग ही होना चाहिए और उसी को उतारा खिलाना चाहिए, उससे ही आपको रिलीफ मिलेगा और फ़ायदा मिलेगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके अवश्य ही बताना और वीडियो ज़रा सा भी हेल्पफुल रहा हो तो लाइक करना, शेयर करना। ऐसी जानकारी सबसे शेयर करनी चाहिए जिससे आपको पुण्य की प्राप्ति हो सके, सबकी ब्लेसिंग्स मिल सके और आपके थ्रू मुझे भी ब्लेसिंग्स की प्राप्ति हो सके। मित्रों, मेरे यूट्यूब पर पाँच हज़ार से भी ज़्यादा वीडियो हैं, उनको भी आप देख सकते हैं। पाँच हज़ार की संख्या में है। उन वीडियो को देखने के लिए आप टाइप करें डॉक्टर Uma Shree, मेरे वीडियो आपके सामने आ जाएंगे जो तरह तरह से आपको लाभ की प्राप्ति कराने में सक्षम होते हैं। ये वीडियो डिफरेंट टॉपिक पर हैं जो आपकी भलाई कर सकते हैं, जो आपकी ज़िंदगी में खुशहाली का संचार कर सकते हैं, तो इनको अवश्य ही देखिएगा। और मेरे बहुत लोकप्रिय वीडियो हैं तो मैं भी उनको बनाकर गर्व गौरवान्वित हूँ, तो उनको आप देखिए और अवश्य ही आपको लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज का वीडियो मैं समाप्त करती हूँ। प्यारे मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।